अंग्रेज़ चले गए लेकिन वो कानून छोड़ गए थे जो उन्होंने सालों पहले बनाए थे। हालांकि एन डी ए थ्री पॉइंट ओ में नए क्रिमिनल कानूनों को लागू कर दिया गया है। इसमें वैसे तो कई सारी चीज़ें बदल जाएंगी, लेकिन इस स्टोरी में हम आपको बताएंगे कि पुलिस हिरासत से लेकर रेप जैसे अपराधों के मामले में क्या कुछ बदलेगा जिसका हो सकता है कि आपकी ज़िंदगी पर सीधा असर पड़े। शुरू करेंगे इससे कि उन तीन पुराने कानूनों में वो कौन सी चीज़ थी, वो तीन बड़े कानून जिनको रिप्लेस किया गया है। नमस्ते, मेरा नाम है तरुण और शुरू करते हैं ये स्टोरी। लेकिन सबसे पहले ऐसी ही स्टोरीज़ के लिए आप Switch को फेसबुक, यूट्यूब और इंस्टाग्राम पे फॉलो और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सबसे पहले इस पर बात करते हैं कि कौन से कानूनों में बदलाव हुए हैं। तो भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और भारतीय साक्ष्य संहिता वो तीन नए कानून हैं जिन्हें दो हज़ार तेईस के दिसंबर में संसद में ध्वनिमत से पास किया गया था। एक जुलाई से लागू किए जाने के बाद भारतीय न्याय संहिता अठारह सौ साठ में बने इंडियन पीनल कोड को रिप्लेस करेगा। भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर में बने क्रिमिनल प्रोसीजर कोड को रिप्लेस करेगा और भारतीय साक्ष्य संहिता अठारह सौ बहत्तर में बने indian evidence act को रिप्लेस करेगा। अगर I P C की बात करें तो इसमें सभी तरीके के क्राइम्स को डिफाइन किया गया था। इनमें जो क्राइम्स हैं उनकी जो सज़ा है उसके बारे में बताया गया था। इसमें हत्या से लेकर चोरी, देशद्रोह और आत्महत्या जैसे अपराधों को डिफाइन किया गया था। इसमें यह भी बताया गया था कि इन अपराधों की सज़ा क्या होनी चाहिए। इसमें अपराध की जांच से लेकर संदिग्ध की पहचान जैसी तमाम बातें थी और इसमें हर तरीके की सज़ा के बारे में बताया गया था। अब यही I P C बदलकर भारतीय न्याय संहिता हो गया है, यानी ये तमाम बातें अब भारतीय न्याय संहिता में शामिल होंगी। सी आर पी सी में किसी भी तरीके की सज़ा से जुड़ी कार्रवाई का जो प्रोसेस है उसके बारे में बताया गया था। मतलब सी आर पी सी में ये बताया गया था कि आरोपी के खिलाफ किस तरीके से कार्रवाई की जानी थी। इसमें गिरफ्तारी से लेकर अदालत की कार्यवाही, इंटरोगेशन, सुनवाई जैसी तमाम बातें शामिल थी। सी आर पी सी में जुडिशियल प्रोसीजर के मेथड के बारे में बताया गया था जिससे सज़ा दिए जाने वाले व्यक्ति को जुडिशियल प्रोसेस में इंसाफ प्राप्त हो सके। किसी भी आपराधिक मामले में सी आर पी सी को फॉलो करना मस्ट होता था। अब ये सारी चीज़ें भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता के तहत होंगी। बात करते हैं indian evidence act की। इसमें यह डिफाइन किया गया था कि कोर्ट ऑफ लॉ के मामले में किस चीज़ को सबूत के तौर पे पेश किया जा सकता है। मामले से जुड़े सबूतों और गवाहों से जुड़ी तमाम बातों को इस एक्ट में डिफाइन किया गया था। अठारह सौ बहत्तर में लागू किए गए इस कानून को भारतीय साक्ष्य संहिता ने रिप्लेस कर लिया है। और आपको ये तो पता ही होगा कि सरकार चाहे किसी की रहे, विपक्ष हमेशा नए कानूनों और पॉलिसीज़ पे हमलावर होता है। ऐसे में नए कानून के लागू होते ही विपक्ष का आरोप है कि इससे इंडिया पुलिस स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगा। मतलब उनका आरोप है कि नया कानून पुलिस को बहुत ज़्यादा ताकत देता है। ऐसा कहने के पीछे की बड़ी वजह यह है कि पुलिस कस्टडी के मामले में भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता में एक बड़ा बदलाव हुआ है। आइए इस बदलाव को आसानी से समझते हैं। जब कभी किसी पर कोई अपराध करने का आरोप लगता है तो उसे दो तरीके की कस्टडी में भेजा जाता है, पुलिस कस्टडी और जुडिशियल कस्टडी।
जैसे ही कोई आरोपी अरेस्ट होता है तो पुलिस उसको कोर्ट में लेके जाती है। कोर्ट में उसको पेश करने के बाद पुलिस उसकी कस्टडी मांगती है। पुलिस की कस्टडी में आरोपी पर जो आरोप लगे हैं उसके सिलसिले में उससे पूछताछ होती है। इसे पुलिस इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा माना जाता है। पहले ये कस्टडी, पुलिस कस्टडी मैक्सिमम पंद्रह दिनों की होती थी। भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता के क्लॉज एक सौ सत्तासी थ्री में इसे बढ़ाकर नब्बे दिनों का कर दिया गया है। भारतीय न्याय संहिता में डिफाइंड किसी भी क्राइम के मामले में पुलिस अब आरोपी को नब्बे दिनों तक हिरासत में रख सकेगी। इसी नब्बे दिन की ड्यूरेशन को लेकर जो अपोजिशन है इसको खतरनाक बुला रहा है और इससे इंडिया के पुलिस स्टेट में कन्वर्ट हो जाने का खतरा बता रहा है। दरअसल Switch पर हुई वो स्टोरी आपको याद होगी जिसमें मैंने आपको पुलिस और जुडिशियल कस्टडी में होने वाली मौतों के बारे में बताया था, डिटेल में बताया था। भारतीय कानून कहता है कि आप तब तक निर्दोष हैं जब तक कोर्ट आपको दोषी करार नहीं दे देता, चाहे आपने कितना भी जघन्य अपराध किया हो। ऐसे में दोषी करार दिए जाने से पहले आरोपी को सही सलामत रखने की जिम्मेदारी पुलिस, कोर्ट, प्रशासन की होती है। लेकिन हाल ही में सलमान खान पर आपको हुई फायरिंग याद होगी उनके घर पे। उस वाले पूरे मामले में जो एक आरोपी है उसकी पुलिस कस्टडी में मौत हो जाती है। ऐसी मौतें जो है वो सवालों के घेरे में आ जाती हैं क्योंकि संविधान भारत के हर नागरिक को फंडामेंटल राइट्स यानी मौलिक अधिकार देता है। ये मौलिक अधिकार आपको संविधान के आर्टिकल इक्कीस के तहत भारत के हर नागरिक को दिए गए हैं। हालांकि जब जब कस्टोडियल डेथ होती है तो बात होती है, कहा जाता है कि संविधान में दिए गए जीने के अधिकार का पुलिस और प्रशासन वाले हनन कर रहे हैं, इसका उल्लंघन कर रहे हैं। ये उल्लंघन वो लोग कर रहे हैं जिनके पास इसकी रक्षा का जिम्मा है। पुलिस या टॉर्चर से हुई मौतों का आंकड़ा बहुत भयानक है। अगर आपको इसकी भयावहता जाननी है तो मैंने कस्टोडियल डेथ पे जो स्टोरी की थी उसका लिंक आपको इस इस स्टोरी के यूट्यूब पोस्ट के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इन्हीं मौतों का हवाला देकर विपक्ष कह रहा है कि इंडिया एक पुलिस स्टेट बन जाएगा। ऐसा कहने के पीछे की वजह यह है कि पुलिस या टॉर्चर में हुई मौतों का आंकड़ा अब तक इतना भयावह था, वो तब जबकि कस्टडी महज पंद्रह दिन की होती थी, अब इसे बढ़ाकर नब्बे दिन का कर दिया गया है और इसी को लेकर गंभीर सवाल उठाए जा रहे हैं। ऐसे ही सवाल रेप जैसे अपराध से जुड़े कानून में हुए बदलाव को लेकर उठ रहे हैं। ये दूसरा बड़ा बदलाव भारतीय न्याय संहिता में हुआ है। इसे क्लॉज नाइन में कहा गया है कि धोखे से किसी के साथ इंटरकोर्स करना अपराध माना जाएगा। इसमें यह भी कहा गया है कि अगर कोई किसी महिला से शादी का वादा करके उसके साथ इंटरकोर्स करता है तो उसे जेल की सजा होगी। धोखे से नौकरी का वादा, नौकरी में प्रमोशन का वादा, किस तरीके का लालच देना, पहचान छुपाकर शादी करना, सबको रेप के तौर पर डिफाइन किया गया है। शादी वाले मामले में, धोखे से शादी वाले मामले में दस साल की जेल की सज़ा का प्रावधान है। ऐसी परिभाषा पर आलोचकों का कहना है कि दो अलग धर्मों से आने वाले लोग कपल अपनी आपसी सहमति से साथ रहेंगे तो हो सकता है कि कथित लव जिहाद के मामला बना दिया जाए इसको, वो इसके शिकार हो जाए और इस कानून का इस तरीके से गलत इस्तेमाल होने का डर जताया जा रहा है। एक ऐसा बदलाव है जिसे बहुत प्रोग्रेसिव बताया जा रहा है, सिर्फ आलोचना नहीं हो रही बदलाव की। भारतीय न्याय संहिता के क्लॉज एक सौ तीन के तहत किए गए इस बदलाव में लिंचिंग से जुड़ा कानून बना दिया गया है। भारत में ऐतिहासिक रूप से ऐसा पहली बार हुआ है कि अब रेस, कास्ट और कम्युनिटी के आधार पर अगर किसी की हत्या की जाती है तो उसे लिंचिंग माना जाएगा। दरअसल दो हज़ार अठारह में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से लिंचिंग के मामले में अलग कानून बनाने का निर्देश दिया था। इस कानून के अस्तित्व में आने के बाद इसकी संभावना है कि लिंचिंग के दोषियों को अब कठोर सजा दी जाएगी। जो चौथा बड़ा चेंज है उसके तहत भारतीय न्याय संहिता के क्लॉज तीन सौ चार एक के तहत स्नैचिंग को अपराध माना गया है। सुनने में स्नैचिंग छोटा अपराध लग सकता है, लेकिन फर्ज करिए कि राह चलते कोई उचक्का आपका फोन या चेन ले उड़े, ये लाइफ टाइम ट्रॉमा बन जाती है ऐसी मेमोरीज। ऐसे में इस तरीके के सदमे को जो चोर देते हैं आपकी लाइफ में, उनके लिए प्रावधान बनाया गया है, स्नैचिंग को अपराध माना गया है और इसे एक बड़ा क्राइम माना गया है। सुप्रीम कोर्ट ये अक्सर बोलता आया है, कहता है कि bail is the rule and jail is the exception. मतलब कि सुप्रीम कोर्ट का मानना है कि किसी आरोपी को आमतौर पर बेल मिल जानी चाहिए और जेल में उसको तभी रखा जाना चाहिए जब जेल में रखना अंतिम विकल्प हो। हालांकि भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता में हुए बदलावों के तहत अगर किसी आरोपी पर एक से ज़्यादा मामले हैं तो उसे आमतौर पर मिलने वाली स्टैट्यूटरी बेल, मतलब वो बेल जो मिलती ही मिलती है, अब नहीं मिलेगी। पहले सी आर पी सी में होता ये था कि जेल में बंद आरोपी चाहे जिस भी मामले में जेल में हो, अगर उसने उस मामले में होने वाली पूरी सज़ा, जो टोटल पनिशमेंट होती है, उसकी आधा उसका आधा टाइम जेल में निकाला है तो उसे बेल मिलती थी। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। ऐसा इसलिए किया जाता था ताकि कोर्ट में चल रहे मामले की वजह से किसी आरोपी की पूरी ज़िंदगी जेल में मत निकल जाए। ऐसा इसलिए भी ज़रूरी समझा जाता था क्योंकि इंडिया में पचहत्तर परसेंट आरोपी ऐसे हैं जिनके मामले कोर्ट में पेंडिंग है, चल रहे हैं, उनको फाइनल सज़ा नहीं हुई, फिर भी वो जेल में है। ऐसे में अगर उन्हें निर्दोष पाया जाता है तो नेचुरल जस्टिस के सिद्धांत के ये खिलाफ होगा। हालांकि नए कानून के बाद बेल का नियम नियम नहीं रह जाएगा, बेल एक्सेप्शन यानी अपवाद बन जाएगा। यही विपक्ष की उस आरोप को बल मिल जाता है जिसमें कहा जा रहा है कि नए कानून की वजह से इंडिया एक पुलिस स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगा। वहीं कुछ ऐसे बड़े बदलावों में राजद्रोह को बदलकर देशद्रोह कर दिया गया है। अंग्रेजों के ज़माने के इस कानून पर सुप्रीम कोर्ट ने दो हज़ार बाईस में रोक लगा दी थी। हालांकि इसे फिर से देशद्रोह का लिबास पहनाकर वापस लाया गया है। वहीं रिपोर्ट्स में यह भी कहा जा रहा है कि भारतीय न्याय संहिता में यू ए पी ए को नया अमली जामा पहनाकर पहले से और मजबूत कर दिया गया है। और ये वो तमाम बड़े बदलाव हैं जो आमतौर पर आपकी ज़िंदगी पर असर डाल सकते हैं, आपको कहीं ना कहीं अफेक्ट कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि इन बदलावों पर आपकी क्या राय है। ये भी बताइएगा कि इन बदलावों को लेकर आप और किस तरीके के एक्सप्लेनर्स देखना चाहेंगे। ऐसे ही स्टोरीज़ के लिए, एक्सप्लेनर्स के लिए आप Switch को फेसबुक, यूट्यूब और इंस्टाग्राम पे फॉलो और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। देखते रहिएगा Switch. मेरा नाम है तरुण।